अब बात कर रहे हैं अलवर लोकसभा सीट की। अनिल जी, अलवर में इस बार एक तरफ संत हैं, एक तरफ राजा हैं, या कह सकते हैं एक तरफ शक्ति है और एक तरफ भक्ति है।
जी, अलवर लोकसभा सीट पर पिछली बार महंत चांदनाथ जीते थे।
जी।
उनकी गद्दी हरियाणा में है, यादव थे और वो modi लहर में सांसद बनकर चले गए। भंवर जितेंद्र सिंह को उन्होंने तीन लाख वोटों से हराया था। अब भंवर जितेंद्र सिंह फिर मैदान में है और महंत चांदनाथ का निधन हो गया। उसके बाद उपचुनाव हुआ, वहां पर उपचुनाव में डॉक्टर करण सिंह यादव congress के जीत गए थे। उपचुनाव में भाजपा Rajasthan में सत्ता में होते हुए आठवां विधानसभा क्षेत्र में हारी थी। डॉक्टर जसवंत यादव जो उस वक्त कैबिनेट मंत्री थे वो हारे थे भाजपा के टिकट पर और ऐसा लगता था congress ने बहुत जड़ें जमा ली। लेकिन जब अभी विधानसभा चुनाव दोबारा हुआ लोकसभा उपचुनाव के बाद, तो उसमें दो सीटें बसपा को चली गई, एक सीट अलवर शहर की और एक मुंडावर, दो bjp को चली गई, एक निर्दलीय को चली गई, तीन राजगढ़ रामगढ़ ये congress को चली गई। तो ये एक तरह से बिखराव सा हो गया और ऐसा लगने लगा कि शायद लोग congress के साथ भी नहीं है, शायद लोग bjp के साथ भी नहीं है, शायद कोई बिखराव पैदा हो गया यहाँ के जनमानस में। लेकिन लोकसभा चुनाव में ऐसा नहीं होगा। वहां पर जो जातीय आधार पर वोटिंग होती है, यादव वर्सेज नॉन यादव भी होती है कई बार, क्योंकि महंत चांदनाथ के शिष्य आए हैं बालकनाथ, उसी गद्दी पर गद्दी नशीन है जिस पर महंत चांदनाथ थे। तो एक बड़ा मुद्दा तो ये होगा वहां चुनाव में कि महंत चांदनाथ ने जीतने के बाद कोई खास काम अलवर में नहीं किया, अलवर के लोगों को दर्शन नहीं दिए चार साल तक।
जी।
उनमें आखिरी दो साल तो बीमार रहे वो और दो साल वैसे भी नहीं आए।
हम्म।
तो उनकी अनुपस्थिति, उनका न आना, गैर हाजिरी और नजरअंदाज करना अलवर के हितों को, उसका खामियाजा ही लोकसभा उपचुनाव में भाजपा को उठाना पड़ा था। और कहीं ऐसा ना हो कि चांदनाथ के शिष्य ही, उनकी गद्दी पे बैठने वाले ही, उनकी धार्मिक गद्दी पे बैठने वाले ही फिर आ गए हैं उनकी राजनीतिक गद्दी पर बैठने के लिए। तो शायद उनकी छाया से, चांदनाथ की छाया से बालकनाथ को लड़ना पड़े, एक मानसिक युद्ध करना पड़े, वैज्ञानिक युद्ध करना पड़े, क्योंकि जनता उनसे बार बार ये सवाल पूछ रही है और पूछेगी कि कहीं आप भी तो वैसे नहीं हो जैसे आपके गुरु थे। तो उनको ये जवाब देना पड़ेगा कि वो ऐसा नहीं करेंगे, वो सांसद निधि को इस्तेमाल भी करेंगे, खर्च भी करेंगे, वो बराबर लोगों के दुख दर्द में साथ खड़े रहेंगे, इसका यकीन दिलाना पड़ेगा उनको।
जी।
तो एक तरह से अपने गुरु की छाया से लड़ रहे हैं वो, गुरु जो पीछे छोड़ गए उससे लड़ रहे हैं वो, राजनीतिक रूप से विरासत छोड़ गए उस पर।
जी।
दूसरा, भंवर जितेंद्र सिंह को क्या वहाँ विकास पुरुष माना जाता है। उन्होंने एक समय में जब वो केंद्र में मंत्री थे, गृह राज्य मंत्री थे, वहाँ पर किस तरह फोर्स लगाई, वहाँ पर बटालियन मंगाई, उन्होंने काफ़ी ऐसा काम किया जिसके लिए लोग उनको याद करते हैं। और एक बड़ा हॉस्पिटल एक हज़ार करोड़ का वहाँ पे खुला, हालांकि वो आज तक चल नहीं पाया, खर्च शुरू नहीं हो पाया, लेकिन वो इस, उसका बड़ा हॉस्पिटल एक खुला हुआ पड़ा है वहाँ पे, बना हुआ पड़ा है, खुला नहीं, लेकिन वो पाँच साल vasundhara सरकार निकल गए, लेकिन वो चालू नहीं हुआ हॉस्पिटल। लेकिन एक हज़ार करोड़ की बिल्डिंग जिसको कहते हैं, कितना बड़ा नाम, कितना बड़ा इंजाम, तो वो वहाँ पर उन्होंने किया ईएसआई का हॉस्पिटल।
जी बिल्कुल,
तो ये भंवर जितेंद्र सिंह राज परिवार से आते हैं, उनके पिताजी का बहुत बड़ा सम्मान है, युवराज प्रताप सिंह का आज भी बहुत बड़ा सम्मान है। इनकी माताजी भी सांसद रह चुकी है वहां से, ये खुद भी सांसद रह चुके हैं। तो इनका जो वोट मांगने का और वोट इन्हें देने का जो जनता का ट्रेंड है, वो अबो पार्टी एंड अबो जातिवाद, जातिवाद से ऊपर उठ के और पार्टी से ऊपर उठ के।
जी। जी। जी।
और दूसरा जो लोग जीत के, हालांकि एक बसपा का प्रत्याशी मैदान में आएगा और वो मेव होगा, और मेव वोट काफी ज्यादा है वहां पर, तो मेव वोटों को काटने की कोशिश होगी ताकि उससे पलड़ा नीचे आएगा इनका।
जी।
लेकिन अगर मेव पॉलिटिकली जिस तरह सोचते हैं, जिस तरह यहाँ पर मोब लिंचिंग हुई है इस इलाके में, जिस तरह की घटना हुई है, उसको हो सकता है।
जी।
लेकिन मेव, और चूंकि अभी रामगढ़ का चुनाव हुआ था जो विधानसभा चुनाव से अलग हटके हुआ था, उसमें भी congress जीती है और मेवों ने एकजुटता दिखाई है।
जी।
और वहाँ पर जुबेर खान का परिवार और उनकी पत्नी जो एमएलए हैं वो, और साथ में मीणा, जौहरीलाल मीणा तो एमएलए हैं ही राम राजगढ़ से, लेकिन बंदाराम मीणा जो डेयरी चेयरमैन है इस वक्त, उन्होंने हालांकि तब बसपा से चुनाव लड़ा था, पर अब वो भंवर जितेंद्र सिंह के साथ है, congress के साथ है।
जी। अनिल जी, हाँ, मैं एक मिनट आपको रोकना चाहूंगी। आपने कहा कि भंवर जितेंद्र सिंह को वहाँ विकास पुरुष कहा जाता है और बड़ा सम्मान है। इस बात की परिचायक एक छोटा सा एक हमारे पास एक वीडियो है, आपको दिखाते हैं। जो भाजपा के वहाँ के नेता हैं रोहताई शर्मा, वो भी भंवर जितेंद्र सिंह को कितना पसंद करते हैं, उनको विकास पुरुष मानते हैं, वो आपको हम आपको सुनवाते हैं जरा।
मैं सब बात बहुत स्पष्ट कहना चाहता हूं। मुझे कभी राजनीति में मैंने डबल बात नहीं की, जो मेरे मन की बात है वो मैं कहे, कहे बिना मानता नहीं। भंवर जितेंद्र एक बहुत ही सुयोग्य व्यक्ति है और बाबा भी सुयोग्य व्यक्ति है, लेकिन भंवर जितेंद्र का एक अनुभव है। एक तो जीन्स वाइज हेरिडिटिकल जो है वो राजकाज को समझते हैं, वो राजकाज के बारे में जानते हैं। और पिछली बार जब उनका सांसद का कार्यकाल रहा, उस कार्यकाल में उन्होंने नई नई योजना बना करके केंद्र सरकार को भेजी, वो प्रशंसा के लायक है। भी भंवर जितेंद्र के बारे में इस जिले में सब जानते हैं, पढ़ा लिखा है, नौजवान भी है, केंद्र में मंत्री भी रहा है, ऊंची पहुंच वाला भी है।
जी अनिल जी, सुनिए आपने ये इनकी बात।
जी, इन्होंने अभी हाल ही में चुनाव लड़ा था bjp के टिकट पर। bjp में इनको लेकर सरफटपल भी हुई थी और देवी सिंह शेखावत जैसा व्यक्ति bjp से बाहर हुआ, निर्दलीय चुनाव लड़ा उन्होंने बानसूर से, इनकी वजह से।
जी। हम्म। जी।
और आज यही ये बात कह रहे हैं, ये Rajasthan में कैबिनेट मिनिस्टर हैं, यातायात मंत्री हैं भैरव सिंह शेखावत की सरकार में, vasundhara राजे के करीबी रहे, उन्होंने भी इनको एक अच्छा पद दे रखा था पहले। तो अगर ये इस तरह की भाषा बोल रहे हैं तो ये वहां पर एक कंपल्शन है, जनमानस के विपरीत नहीं जा सकते।
जी।
तो जनमानस के मन में भंवर जितेंद्र सिंह की क्या कैसी छाप है, इसका ये प्रतीक है।
जी।
तो इसलिए ये वीडियो बड़ा, किसी को भी उन्होंने इंटरव्यू दिया, हमने तो यहाँ पर इसको प्रस्तुत इसलिए किया कि एक कैफियत के बतौर हम इसको सामने रख सकें कि वहां भंवर जितेंद्र सिंह को लेकर किस तरह की सोच है कि bjp का आदमी भी इस तरह की भाषा बोल रहा है।
जी। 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 बिल्कुल वही आपकी बात जिससे पुख्ता हो रही है, बिल्कुल जो आपने बात करी है।
जी। और दूसरी बात ये थी कि जो बीएसपी के लोग जीते दो, उसमें दीपचंद खेरिया जीते, वो कांग्रेसी थे, और वहां पर दो यादवों के बीच जाट होते हुए तभी जीत सकते थे जब वो किसी तीसरी पार्टी जाते।
जी। जी।
congress से लड़ते नहीं जीतते कभी भी, दो बार हार चुके थे पहले। पर जैसे बीएसपी लाए, दो यादव आए congress और bjp के, और उनके बीच में दीपचंद खेरिया जीत गए। ये एक समीकरण बना, एक समीकरण बना भिवाड़ी के इलाके में तिजारा में, वहां भी वो संदीप यादव वो bjp के थे, उनको मंत्री पद का दर्जा प्राप्त था, राज्य मंत्री पद का, पर वो लड़े तो संदीप गुजर, संदीप दायमा एक तरफ थे, दुरु मियां एक तरफ थे, और congress bjp तीन चार लोगों के बीच में वो इस तरह जीत गए।
जी।
तो वो बसपा की कोई फॉलोइंग ऐसी नहीं है कि बसपा कैंडिडेट आएगा सारे वोट बसपा के उसमें पड़ जाएंगे। उन लोगों में जो वोटों का बंटवारा हुआ था उनमें बहुत सारे वोट ऐसे हैं जो अब पोलराइज होंगे भंवर जितेंद्र सिंह के पक्ष में या खिलाफ। तो इसलिए ये रीशेड्यूलिंग होगी वोटों की। जैसे बहरोड में अब जो निर्दलीय जीत के आए वो अभी तो congress के साथ हैं, तो लेकिन जो हार गए जसवंत यादव के बेटे मोहित यादव और जो congress के प्रत्याशी हार गए आरसी यादव, वो हो सकता है कि बहरोड में तीनों के समर्थक वोट एक ही तरफ डाल दें,
जी।
बाबा बालकनाथ को डाल दें या भंवर जितेंद्र सिंह को डाल दें, और तीनों के समर्थक एक तरफ डाल दें, ये भी संभावना है। तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि ये वोटों की रीशेड्यूलिंग, रीपोलराइजेशन होगा लोकसभा चुनाव में अलवर में। भंवर जितेंद्र सिंह को देखकर, उनके विकास पुरुष होने को देखकर, बाबा चांदनाथ के चेले और वहां के गद्दी नशीन बालकनाथ को देखकर, तो ये रीपोलराइजेशन, रीशेड्यूलिंग जब होगी तब वास्तविक नक्शा वहां पर नजर आएगा कि विकास जीतता है या जातिवाद के आधार पर चुनाव लड़ा जाता है और मीणा वोट किधर जाते हैं, मेव वोट किधर जाते हैं। ये सारी बातें भविष्य के गर्भ में है, लेकिन वो एक चुनाव रोमांचक होगा ऐसा लगता है, अलवर का चुनाव।
अनिल जी, मैं एक प्रश्न पूछना चाहती हूँ, जब अलवर का मतदाता जब वोट देने जाता है तो वो किस चीज को ध्यान में रखता है? क्योंकि आपका इतना अनुभव है, आप थोड़ा बता सकते हैं कि क्या विकास कोई मायने रखता है, कोई मुद्दे होते हैं, या यही जातिवाद और ये सब चीजें हावी रहती हैं?
देखिए, सोलह बार चुनाव हुए और एक बार उपचुनाव हुआ, सत्रह चुनाव हुए वहां पे। सत्रह में से आठ बार यादव जीते वहां पे।
डॉक्टर करण सिंह भी यादव थे, पहले भी जीते, अभी भी जीते।
जी।
और जसवंत यादव भी एक बार सांसद रहे, वो भी थे। रामजी लाल यादव, राम सिंह यादव, घासीराम यादव जो राठ केसरी कहलाते थे वहाँ पे।
जी।
तो यादवों की बड़ी परंपरा जीतने की वहाँ पर। लेकिन ऐसा नहीं है, पंडित नवल किशोर शर्मा भी वहाँ से एमपी रहे हैं।
जी।
युवराज, ये जो हैं भंवर जितेंद्र सिंह, इनकी माँ महेंद्र कुमारी भी एमपी रही हैं, खुद ये भी एमपी रहे हैं।
जी।
तो इसलिए कभी कभी गैर यादव भी जीते हैं बीच बीच में कई बार।
जी।
तो लेकिन उसको ही माना जाता है कि दोनों तरफ़ से जब यादव खड़े होंगे जब तो यादव ही जीतेगा।
जी।
लेकिन एक दूसरी पार्टी जब भी गैर यादव पर जाती है तब वोटों का पोलराइजेशन होता है और व्यक्ति के आधार पर नवल किशोर शर्मा जीते, महेंद्र कुमारी जीती, खुद भंवर जितेंद्र सिंह जीते। तो ये इस तरह भी जीत होती रही है वहाँ पर।
जी।
इसलिए ऐसा नहीं कहा जाता कि विशुद्ध जाति के आधार पर वोट पड़ेगा और जब वोट पड़ेगा तभी पता लगेगा कि modi को लेकर वोट है या पहले के ज़माने बहुत शुरू में था तब के ट्रेंड बिल्कुल अलग था, तब कांशी राम जीते, शोभा राम दो बार जीते, संपत राम ने वहाँ चुनाव लड़ा, वहाँ राजनीति की, जो गृह मंत्री थे Rajasthan के, तो वहाँ पे अलग तरह का ट्रेंड तो उस जमाने था, लेकिन अब वो डिफरेंट ट्रेंड हो गया है। अब या तो modi होगा या modi नहीं तो भंवर जितेंद्र सिंह होगा केंद्र में वोटों के, और भंवर जितेंद्र सिंह नहीं हुआ तो फिर यादववाद होगा।
जी। जी।
तीनों में से कौन सी चीज वोटों के केंद्र में रहती है, ये आने वाला समय इलेक्शनरिंग में बताएगा हमको।
जी।